नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग, आप लोग देख रहे हैं Pomtoy Anurag YouTube channel. दोस्तों हमारे पास ये छोटी सी प्यारी सी बच्ची है, दो मंथ की है। आप में से कई सारे लोग एक dog लेना चाहते हो, चाहे वो किसी भी ब्रीड का हो सकता है। तो बहुत दिन डिसाइड करने के बाद, बहुत दिन सोचने के बाद फिर एक प्यारा सा puppy अपने घर लाते हो और पहला दिन कुछ ऐसा प्रॉब्लम है जो आपको बहुत ज़्यादा मतलब कि निराश कर सकता है। तो मैंने सोचा कि ये प्रॉब्लम तो होनी ही होनी है, गारंटी आपके साथ होगी, क्यों ना आप ये वीडियो देख लो। लेकिन ये वीडियो देखने से आपको ये बेनिफिट होगा कि आपको ये पता होगा कि वो प्रॉब्लम आने वाला है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, चाहे आपको कोई निराशा नहीं होगा, आप उसके लिए पहले से ही प्रिपेयर रहोगे। तो कुछ प्रॉब्लम है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, बट उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब भी आप एक puppy अपने घर पे लाते हो तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि लाने के साथ ही उसको कोई पानी पिला देते हैं, कोई ठंडा पानी पिला देते हैं, या फिर कोई तो उसको बहुत जल्दी ही खाना खिला देते हैं, जो कि आपको नहीं करना। आपको एक घंटे का गैप देना है। मैंने ये बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी समझा क्योंकि रिसेंटली भी एक ऐसा मैसेज आया था जिसमें puppy को धूप में ले गया, इस ऐसे धूप में ले जाया गया और वो बताया कि puppy बहुत ज़्यादा हाँफ रहा था, तो उनको फ्रिज का ठंडा पानी पिला दिया गया, puppy बीमार पड़ गया। तो आपको ऐसा नहीं करना, चाहे वो ठंडी है चाहे गर्मी है, किसी भी सिचुएशन में आप ट्रैवलिंग किए हो puppy के साथ तो उसको आधा घंटा एक घंटा का गैप ज़रूर दीजिए, फिर ही उसको पानी या फिर खाना खिलाइए। अब दोस्तों पहले दिन आपको क्या प्रॉब्लम हो सकती है कि ये जो प्यारी सी बच्ची है अपने पार्टनर को छोड़ के आपके घर जाएगी, या फिर अपने जो मम्मी है पापा है उसको छोड़ के आपके घर पे जाएगी, तो पहला दिन तो ये मिस करेगी ही करेगी। क्यों ना आप इंसान हो, कहीं दूसरे जगह पे जाओगे तो आप भी मिस करोगे, तो ये भी मिस करते हैं अपने फैमिली मेम्बर्स को। और पहला दिन तो ये बहुत ज़्यादा रात में चिल्लाएंगे, खास करके रात में बहुत ज़्यादा ये चिल्लाएंगे, जिसके वजह से आपके घर के मेंबर, आपके पड़ोसी और क्यों ना आप आप भी परेशान हो जाओगे। और एक से दो दिन तक तो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगा क्योंकि ये रात में चिल्लाएंगे। इसलिए मैं नॉर्मली रिकमेंड करता हूँ कि पहला दिन अगर आप puppy ले रहे हो तो जितना पहले हो सके, जितना मॉर्निंग में हो सके उतना मॉर्निंग, उतना पहले puppy अपने घर पे ले जाइए, ताकि puppy खेले, आपका घर देखे, पूरा एरिया देखे, ताकि उसको रियलाइज़ हो जाए कि अब मैं न्यू घर पे आ गया हूँ। तो ये जो चिल्ला रहा है उसके लिए आपको क्या करना है कि आप पहला दिन आप इसके साथ अपने बेड पे लेकर के सो सकते हो, ठीक है। क्या है कि इसको हो सकता है कि कंपेनियन मिल जाए तो ये थोड़ा कम चिल्लाए, या फिर आपको देखे तो थोड़ा बहुत रात में कम चिल्लाए। और दूसरा आप ये कर सकते हो कि अगर आप बेड पे नहीं सुलाना चाहते हो तो इसको एक प्यारा सा घर रखिए, इसके लिए स्पेशल Cage रखिए अगर हो सके तो, और अपने ही कमरा में रखिए या फिर अपने कमरे के पास में रखिए। इससे क्या होगा कि पप्पी को भी लगेगा कि मेरे सामने कोई है या फिर मेरे पास कोई है, तो ये कम चिल्लाएगा या फिर चिल्लाना ही बंद कर दे। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना कि पहला दिन लिए और इसको अलग कहीं बंद कमरे में रख दिए, तो इससे क्या होता है कि पप्पी को लगता है कि मैं कहाँ पे आ गया हूँ, तो थोड़ा सा डर भी लग सकता है। तो बेटर ऑप्शन होगा जो मैंने आपको बतलाया है वो करिए। तो ये लास्ट पपी मेरे पास बचा हुआ था, तो मैंने इसको घुमाने के लिए यहाँ पे लाया, तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये वीडियो भी आप लोगों को दे दूँ। तो ऐसा अगर आप लोग करते हो तो काफ़ी बेनिफिट मिलेगा और आप लोग काफ़ी थैंकफुल होगे मेरे साथ। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए कि क्या जब आप लोगों ने पप्पी लिया था तो ये पप्पी आपके घर पे चिल्लाया था या फिर नहीं चिल्लाया था। बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, आप लोग कमेंट करिए। ये प्यारा सा वीडियो है, आ, हम लोग मिलते रहेंगे कई सारे वीडियोज़ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।